हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok बाजपेयी। आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifi study पर, और आप लोग जुड़े हुए हैं आज एक बहुत ही बेहतरीन क्लास जिसमें हम लोग uno के बारे में चर्चा करने वाले हैं। uno से कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव से कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ये सब कुछ आज हम लोग इस क्लास में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आप सभी लोग बच्चे मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर फॉलो कीजिए। मेरा नाम है Alok कुमार बाजपेयी। अगर आप मुझे फॉलो करेंगे तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आप लोगों को जरूर मिलने वाला है। दूसरी चीज, किसी भी कोर्स का अगर सब्सक्रिप्शन आपको प्राप्त करना है तो आप ए बी सर टेन कोड का प्रयोग कीजिए, जिससे आपको डिस्काउंट मिलेगा अनअकैडमी पर। और आइकॉनिक के लिए भी भाई ए बी सर टेन का प्रयोग कीजिए। और आस्क का डाउट बाय अनअकैडमी पर आप लोग किसी भी प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने के लिए इंस्टेंट फॉर्म में आपको यहाँ पर आंसर मिलेगा, लेकिन आप लोग इमेज फॉर्म में क्वेश्चन यहाँ पर सेंड करना पड़ेगा। तो आप लोग आस्क का डाउट बाय अनअकैडमी पर जरूर अपना क्वेश्चन पूछिए। कोई भी आप लोग टेस्ट सीरीज यहाँ से फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। और जब आप अनअकैडमी लर्नर ऐप पर क्लास करते हैं तो वहां पर सभी विद्यार्थी लोग सीधे एजुकेटर से बातचीत कीजिए, बहुत सारे प्रश्नों का समाधान भी प्राप्त कीजिए। प्लस कोर्स लेने का सही तरीका क्या है, अपना मनचाहा ड्यूरेशन सेलेक्ट कीजिए, नीचे रेफरल कोड बॉक्स में कोड लिखिए भैया ए बी सर टेन और इसको अप्लाई पर क्लिक कर दीजिए, प्रोसीड टू पे कर दीजिए, हो गया भैया सब्सक्रिप्शन। ठीक है, मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए G S oblique G K by Alok sir पर। और तेईस तारीख को एक शानदार जानदार टेस्ट है, उसको देना मत भूलिए और उसमें एकदम फ्री में इनरोलमेंट जरूर कीजिए। ए बी सर टेन कोड से इनरोलमेंट कीजिए और फटाफट शानदार जानदार तरीके से आप लोग इसमें क्या करना है, इनरोलमेंट करके संडे को बारह बजे टेस्ट देना है। शानदार जानदार प्राइज है भाई। ठीक है, इस समय जनवरी मंथ में जो आपका ऑफर चल रहा है, एडिशनल सब्सक्रिप्शन है आपका, और इसके अलावा आप हमारे रेफरल कोड का प्रयोग करते हैं ए बी सर टेन, तो इससे डिस्काउंट भी है। ठीक है भाई, चलिए पहला सवाल देखो uno का है। पहले महासचिव मैंने पूछा है uno के पहले जनरल सेक्रेटरी कौन थे। अब देखिए अक्सर आप लोग पढ़ते हैं यार, uno के जो जनरल सेक्रेटरी थे पहले वो नॉर्वे से बिलोंग करते थे और उनका नाम था ट्रिगवेली। कौन था? ट्रिगवेली। ठीक है, याद रहेगा। तो ट्रिगवेली संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव हैं, नॉर्वे के हैं, ये बात याद रखिएगा। और uno की जो स्थापना होती है वो उन्नीस सौ पैंतालीस में होती है भैया, चौबीस अक्टूबर को। इसीलिए हम लोग चौबीस अक्टूबर को uno डे मनाते हैं। दूसरा सवाल की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन ट्रिगवेली के बारे में जान लेते हैं। ये भैया ट्रिगवेली साहब की तस्वीर है, आप लोग देख सकते हो। और ट्रिगवेली के बारे में अगर हम जानें तो इनका पूरा नाम है ट्राइगवे हलवदन ले। नॉर्वे के एक राजनीतिज्ञ हैं, श्रमिक नेता हैं, सरकारी अधिकारी और एक लेखक के रूप में प्रसिद्ध हुए। इन्होंने उन्नीस सौ चालीस से पैंतालीस तक लंदन में निर्वासित नॉर्वे सरकार में महत्वपूर्ण वर्षों के दौरान विदेश मंत्री के रूप में इन्होंने कार्य किया था। दूसरा सवाल है, जो संयुक्त राष्ट्र संघों के महासचिव कौन से स्वीडन से रिलेटेड है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो स्वीडन से रिलेटेड संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव भैया कौन रहे हैं? अगर कभी भी पूछा जाए तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? डैग हैमरसोल्ड। ये आपके स्वीडन से रिलेटेड महासचिव हैं। और एक विशेषता ये भी है कि ये एक ऐसे महासचिव हैं जिनकी हवाई दुर्घटना में मृत्यु हुई थी, डैग हैमरसोल्ड साहब की। तो एक क्वेश्चन ये भी है, वो महासचिव जिनकी हवाई दुर्घटना में मृत्यु हुई थी वो डैग हैमरसोल्ड साहब ही होते हैं, याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव जिनको 1961 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ये कौन थे? तो 1961 में जिनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया ये वही डैग हैमरसोल्ड हैं जिनकी विमान दुर्घटना में मृत्यु हुई थी, याद रखिएगा। ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन हैमरसोल्ड साहब के बारे में हम लोग जान लेते हैं। ये हैमरसोल्ड साहब अपने कह सकते हो अग्ने कार्ल हैमसजोल्ड इनका पूरा नाम है और एक स्वीडिश अर्थशास्त्री हैं, राजनयिक हैं, जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र के दूसरे महासचिवों के रूप में भी, यानी कि दूसरे महासचिव के रूप में ये कार्य किए हैं, याद रखना है डैग हैमरसोल्ड साहब। ठीक है, मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले केवल चार लोगों में से ये एक माने जाते हैं शुरुआती दौर में। आगे बढ़ते हैं, uno के पहले एशियाई महासचिव कौन थे? बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि एशिया से बनते तो हैं, वान की वान की मून भी बनते हैं दक्षिण कोरिया वाले, और सबसे पहले जो बनते हैं वो बर्मा के बनते हैं यूथांट। ये बर्मा यानी कि म्यांमार से जो थे यूथांट पहले एशियन है। वान की मून भी है, लेकिन ये इनके बाद में बनते हैं, ये साउथ कोरिया के हैं। ठीक है, एंटोनियो गुटेरस ये पुर्तगाल के हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, यूथांट साहब का ये तस्वीर है, इनके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। यूथांट एक बर्मा के राजनयिक थे, 1961 से इकहत्तर तक संयुक्त राष्ट्र संघ के तीसरे महासचिव के रूप में कार्य किया। इस पद को समाप्त जो कह सकते हो संभालने वाले पहले गैर यूरोपीय कह सकते हो या पहले एशियन कह सकते हो, दोनों आपका सही हो जाएगा। अगला सवाल है, संयुक्त राष्ट्र संघ से कौन से महासचिव ऑस्ट्रिया देश से संबंधित थे? ऑस्ट्रिया से संबंधित भाई कुर्ट वाल्डहिम है। कौन है? कुर्ट वाल्डहिम है, क्योंकि ये जो कोफी अन्नान साहब हैं घाना से हैं, ये घाना से हैं या साउथ कोरिया से हैं। तो ये जो कुर्ट वाल्डहिम साहब हैं, ये इनकी तस्वीर है और इनके बारे में जान लेते हैं। कुर्ट जोसेफ वाल्डहाइम इनका पूरा नाम है। ऑस्ट्रिया के राजनयिक भी हैं, वो एक राजनीतिज्ञ भी रहे हैं। 1972 से इक्यासी तक uno के चौथे महासचिव के रूप में कार्य किया है और ये छियासी से बानवे तक ऑस्ट्रिया के राष्ट्रपति के रूप में भी विराजमान रहे हैं। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ऐसे कौन से थे जो पेरू के राजनयिक भी थे? पेरू यानी कि कह सकते हो जिसकी कैपिटल लीमा है, और वो भी आपके जेवियर पेरेज दे कोएलर, ये थे पेरू के राजनयिक जो uno के जनरल सेक्रेटरी हुए। ये इनकी तस्वीर है भाई कोएलर साहब की। इन्होंने 1 जनवरी 1982 से 31 दिसंबर 1991 तक uno के जनरल सेक्रेटरी के रूप में कार्य किया और ये पेरू के राजनयिक के रूप में भी रहे हैं। uno के कौन से महासचिव मिस्र देश से संबंधित हैं? देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे के सारे प्रश्न आपके लिए निश्चित रूप से हर एक एग्जाम में आए आ सकते हैं, चाहे वो आपका static gk से रिलेटेड पूछे जाएं या आपका uno से रिलेटेड पूछे जाएं, तो आपके हेल्प निश्चित रूप से करने वाले हैं। और इसका आंसर हो जाएगा आपका बुतरस बुतरस गाली, ये मिस्र के जनरल सेक्रेटरी थे। अफ्रीका में अगर हम बात करेंगे कोफी अन्नान भी बनते हैं, ये भी बनते हैं क्योंकि घाना से हैं ये, ये मिस्र से हैं, दोनों अफ्रीकन कंट्री। ठीक है भाई, 2001 में नोबेल पुरस्कार के सह प्राप्तकर्ता जो थे वो भैया कोफी अन्नान साहब थे, घाना के थे, सह प्राप्तकर्ता थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। किस संगठन को युद्ध का बच्चा कहते हैं? युद्ध का बच्चा बेसिकली कहा जाता है लीग ऑफ नेशंस को, जिसके संस्थापक हैं वुड्रो विल्सन, जिसके संस्थापक भैया वुड्रो विल्सन है, याद रखना है। सार्क की स्थापना 1985 में हुई थी। सार्क के मेंबर कंट्रीज सारे लोग जानते हो यार, एमबीबीएस पीना, ये क्या है? मालदीव है, बांग्लादेश, भूटान है, श्रीलंका, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, अफगानिस्तान, याद रहेगा भाई। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को होती है। आईएलओ की स्थापना कब हुई? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर मेरे प्यारे विद्यार्थियों जिनेवा में है, और इसकी स्थापना जो होती है वो 1919 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट, 1919 में और भी बहुत सारी ऐतिहासिक घटनाएं हुई हैं। 13 अप्रैल 1919 जलियांवाला बाग हुआ है, 1919 में रॉलेट एक्ट आया था, 1919 में खिलाफत आंदोलन हुआ है, ये सब याद रखोगे। 27 में साइमन कमीशन बनता है, 1928 में भारत आता है, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन होता है, 1942 में क्रिप्स मिशन आता है, 1930 में 12 मार्च को दांडी मार्च होता है, याद होना चाहिए भाई। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मुख्यालय है? तो याद रखना है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है भाई वो वाशिंगटन डीसी में है। ठीक है, याद रहेगा। वर्ल्ड बैंक का भी यहीं पर है और आईएमएफ का भी यहीं पर है, दोनों का आप लोगों को याद रखना है। अगर पूछा जाए द हेग शहर कहाँ है, तो ये नीदरलैंड में है, याद रखना है। जो जिनेवा है वो स्विट्जरलैंड में है और द हेग नीदरलैंड में, दोनों सवाल आपके पूछे जा चुके हैं। और जो आईएलओ मैंने पूछा था उसका हेडक्वार्टर जिनेवा हो जाता है। ठीक है भाई, सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य होते हैं? सिक्योरिटी काउंसिल बोलते ना, सिक्योरिटी काउंसिल में भैया कितने स्थायी जो है वो आपके सदस्य होते हैं, तो याद रखना है पांच। कौन कौन से पांच हैं याद रखिएगा, रूस है, यूके है, फ्रांस है, चाइना है, अमेरिका है। ये आपके पांच स्थायी सदस्य होते हैं। वैसे टोटल कितने होते हैं? पंद्रह, ठीक है, याद रहेगा। दस अस्थायी हो गए, पांच स्थायी हो गए, ठीक है भाई, दस गैर स्थायी, और जिनको दो साल के कार्यकाल के लिए क्षेत्रीय आधार पर दस को भैया चुना जाता है, याद रखना है दो साल के लिए। अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं? इंटरनेशनल कोर्ट की जब भी हम बात करेंगे तो न्यायाधीश होते हैं भैया पंद्रह, और कार्यकाल इतना कितना होता है? नौ साल। कार्यकाल नौ साल का, और कितने टोटल होते हैं? पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है, याद रहेगा भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। आईसीजे में नौ साल के लिए, मैंने लिख दिया हुआ है, नौ साल के लिए महासभा सुरक्षा परिषद द्वारा चुने गए पंद्रह न्यायाधीशों का एक पैनल होता है। ये नीदरलैंड के द हेग में पीस पैलेस में भैया स्थित थे। ये इंटरनेशनल कोर्ट की जो हम बात कर रहे हैं, कहां पर? द हेग में पीस पैलेस में, याद रखिएगा। अगला सवाल है, कौन uno की आधिकारिक भाषाओं में से एक नहीं है? देखो यार, इसका कोड बड़ा पुराना है और मैंने आपको बताया हुआ भी है, प्रेस आचार याद रखना है। इससे क्या हो गया यार? फ्रेंच हो गया। सा से क्या हो गया? स्पेनिश लिखोगे। बड़ा है तो एक छोटा आ से हो जाएगा अंग्रेजी और दूसरे छोटा आ से हो जाएगा अरबी, चा से चीनी भाषा और रा से रूसी भाषा, ठीक है भाई। तो यहां पर कौन सा नहीं दिख रहा है यार? इटालियन, फ्रेंच, स्पेनिश, अरबी, अंग्रेजी, चाइनीज और रशियन, ये सारी भाषाएं हैं। अब यहां पर एक चीज और याद रखोगे, छह भाषाओं को राजभाषा स्वीकृत किया गया, लेकिन इनमें से केवल दो भाषाओं को संचालन भाषा माना जाता है। कौन कौन सी? अंग्रेजी और फ्रेंच को संचालन भाषा के रूप में मानते हैं, लेकिन छह को फ्रेश अचार को मान्यता प्राप्त है। फ्रेश से फ्रेंच है, स्पेनिश सा हो जाएगा, फ्रेश अचार में दो छोटा, एक से अरबी एक से अंग्रेजी, और चा से चाइनीज लैंग्वेज और रा से रशियन लैंग्वेज, याद रहेगा। लेकिन जो संचालन भाषा है वो अंग्रेजी और फ्रेंच है, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन अफ्रीकी महाद्वीप से uno से पहले महासचिव थे? तो अफ्रीकन जो थे पहले भैया वो कोफी अन्नान साहब थे।
याद रहेगा आपको? चलिए, घाना से जो मैंने बताया आपको, तो ये हमारे uno के एकदम मैंने फास्ट मोड में आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हैं, तो ये आपको निश्चित रूप से मदद करने वाले हैं। तो इसी तरीके से रिकॉर्डेड वीडियोस आपको आज और भी बहुत सारे मिलने वाले हैं, तो आप लोग इस session को शेयर कीजिएगा अधिक से अधिक। लेकिन उससे पहले रिपोर्ट एंड विन आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर session को अधिक से अधिक शेयर करिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।